हेलो गाइज, आप लोगों का स्वागत है आपकी अपनी यूट्यूब चैनल toppershint पर। तो डेली की तरह आज भी हम लोग मॉर्निंग अपडेट लेकर आए हैं। जितने भी न्यूज़ आपके काम की न्यूज़पेपर में है वो सारी न्यूज़ जो है लेकर हम लोग आए हैं, जो कि डेली आते हैं। तो अगर आप चैनल पर नए हो तो जल्दी से चैनल को आप SCBRIBE कर लीजिए और अपने दोस्तों को भी आप शेयर कर दीजिए, क्योंकि मॉर्निंग में आपको 10 मिनट की वीडियो में जितने भी न्यूज़पेपर में आपके काम की चीज़ होती है वो सारी डिस्कस कर ली जाती हैं। तो आज की जो न्यूज़पेपर है उसमें बहुत सारी न्यूज़ हैं जो आपके काम की हैं, जैसे कि अंतिम और सेमेस्टर की परीक्षा को लेकर के है, बाकी परीक्षाओं को प्रमोट करने के बारे में है, deled 2021 admission के बारे में है, tgt pgt exam date के बारे में है, deled 2019 बैच के बारे में है और नई प्राइमरी टीचर की जो वैकेंसी है उसके बारे में है। तो आज बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है, सभी लोग देखिए, जितने भी छात्र यहाँ पर जुड़े हुए हो सभी लोग देखिए। सबसे पहली जो न्यूज़ है काफ़ी बड़ी न्यूज़ है, क्योंकि ये लगभग हर एक पेपर में दिया गया है कि विश्वविद्यालय में अंतिम वर्ष की परीक्षाएं 13 अगस्त तक करा ली जाएं। इस न्यूज़ को हम पढ़ेंगे थोड़ा सा ध्यान से, आप लोग भी ध्यान से पढ़ते चलिए। लिखा है, प्रदेश के उच्च शिक्षा विभाग ने राज्य विश्वविद्यालयों की अंतिम वर्ष की वार्षिक एवं सेमेस्टर परीक्षाएं 13 अगस्त तक करा लेने की योजना बनाई है। याद रहे, अंतिम वर्ष या अंतिम सेमेस्टर, अगर कहीं ईयरली पेपर होता है तो अंतिम वर्ष की बात है, अगर कहीं पर फोर्थ सेमेस्टर या लास्ट सेमेस्टर तो उसकी बात की गई है। कहा गया कि 13 अगस्त तक करा लेने की योजना बनाई गई है। साथ ही परीक्षा का सरणी प्रकार सरणीकरण इस प्रकार किया जाएगा कि एक विषय के सभी प्रश्न पत्रों को शामिल करते हुए एक ही प्रश्न पत्र तैयार किया जाएगा, तो बहुविकल्पीय प्रश्नों पर आधारित होगा। यानी कि इन्होंने कहा कि एक ही विषय के सभी प्रश्न पत्र को एक में ही शामिल कर दिया जाएगा और उनको भी बहुविकल्पीय में बनाया जाएगा। परीक्षा प्रणाली जो है ओएमआर पर आधारित होगी। सूत्रों के अनुसार 3 कुलपतियों की कमेटी की सिफारिशों के आधार पर प्रस्ताव तैयार कर लिया गया है। इस संबंध में जल्द ही शासनादेश जारी कर दिया जाएगा। शासन की मंशा है कि सभी परीक्षाओं के परिणाम 31 अगस्त तक आ जाएं। ये बहुत बड़ी बात लिखी गई है। इन्होंने कहा है कि 13 अगस्त तक पेपर करा लिया जाए और 31 अगस्त तक जो है उसका रिजल्ट भी जारी कर दिया, यानी महज 18 दिन में कॉपी चेक होकर उसकी रिजल्ट आ जाना चाहिए। रीजन उसका सिर्फ ये है कि अब की बार न्यू एजुकेशन पॉलिसी लगाई जानी है और वैसे भी ऑलरेडी जो सेशन सभी का लेट हो रहा है, सभी को पता है जुलाई में एडमिशन हो जाता है। अगर 31 अगस्त को रिजल्ट देते हैं तो सेशन जाहिर सी बात है सितंबर से एडमिशन स्टार्ट होंगे और फिर सेशन जाके अक्टूबर या नवंबर में स्टार्ट होगा, तो प्रॉब्लम आएंगी। उसके बाद लिखा है कि प्रस्ताव में प्रायोगिक परीक्षाओं के बारे में यह व्यवस्था बनाई गई है कि इसमें अंकों का निर्धारण लिखित परीक्षा के आधार पर किया जाए। और यही चीज़ मेरे दिमाग में थोड़ा सा जो है डाउट कर रहा है। रीजन उसका यह है कि लोगों को प्रैक्टिकल में नंबर अच्छे मिल जाते थे जो इंटरनल मार्क्स होता था, लेकिन अब की बार कहा गया कि प्रैक्टिकल के नंबर भी रिटन एग्जाम के आधार पर दिए जाएँ। फिर लिखा है तथा मौखिक परीक्षा को आवश्यकता अनुसार ऑनलाइन कराया जाए। विश्वविद्यालयों में वार्षिक परीक्षा पद्धति एवं सेमेस्टर परीक्षा पद्धति में छात्रों को प्रोन्नत करने के, यानी जो भी पेपर हैं, हालांकि इसमें बीएड और डीएलएड की अभी कहीं बात नहीं की गई है, लेकिन यूनिवर्सिटी एग्जाम की बात है तो कहीं ना कहीं वो उससे रिलेट करेगा ये बात में। हालांकि जब इसके लिए कोई अलग से न्यूज आएगी तो मैं आपको वीडियो के माध्यम से बताऊंगा, या शाम तक ही आज अगर मुझे कुछ इसके बारे में और जानकारी मिलती है तो मैं ज़रूर बताऊंगा आपको, ठीक है। इसीलिए चैनल को SCBRIBE कर लीजिए, क्योंकि अभी 11 से 12 बजे के करीब मैं आपको एक वीडियो लेकर आऊँगा जिसमें बीएड और डीएलएड वाले छात्रों की वो स्पेशल वीडियो होगा।
ठीक है, उसके बाद लिखा गया है कि अंतिम वर्ष एवं अंतिम सेमेस्टर से पूर्व की कक्षाओं के छात्र प्रोन्नत होंगे। ये बड़ी बात लिखी है। अगर इसमें बीएड और डीएलएड के छात्र अगर जुड़े हुए हैं तो अंतिम वर्ष और अंतिम सेमेस्टर से पहले के जो होंगे, चाहे वो थर्ड सेमेस्टर के बच्चे होंगे, चाहे फर्स्ट सेमेस्टर के बच्चे होंगे, चाहे सेकंड सेमेस्टर के बच्चे होंगे, उनको प्रमोट किया जाए, ये चीज़ यहाँ पर दिया गया है। और पहले सेमेस्टर के आधार पर दूसरे के अंक तय होंगे, यानी कि अगर आप पहले सेमेस्टर में आपने पेपर दिया था और सेकेंड सेमेस्टर आपका प्रमोट किया जा रहा है तो पहले के आधार पर आपको अंक दिए जाएंगे। हालांकि इसको हम लोग बाद में ध्यान से पढ़ेंगे, आप अगर चाहो तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो, अच्छे से पढ़ लीजिएगा इसको आप, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। अगली जो न्यूज है वो है भैया शिक्षा मित्र को लेकर। अगर हम बात करें तो कल आप लोगों ने बीएड वालों ने जो है हैशटैग प्रमोट यूपी बीएड 2020 आपने डाला था और साथ में आपने देखा था कि शिक्षा मित्र का जो ट्वीट था हम लोगों के ऊपर था, तो उसी के बारे में यहाँ पर भी लिखा है कि शिक्षा मित्रों ने ट्विटर पर छेड़ा अभियान, वही सारी चीज़ें हैं, तो इसको आप पढ़ लीजिएगा। उत्तर प्रदेश शिक्षा मित्र संघ एवं शिक्षा मित्र संघ उत्तर प्रदेश ने शिक्षा मित्रों की समस्याओं को लेकर सोमवार को प्रधानमंत्री और मुख्यमंत्री के ट्विटर हैंडल पर अभियान चलाकर शिक्षा मित्रों के साथ किए वादे को पूरे करने की मांग की। शिक्षा मित्रों की मांग है कि चुनाव ड्यूटी में गए जान जिन शिक्षा जिन शिक्षा मित्रों की जान कोविड के कारण गई है उन्हें सरकारी नौकरी के साथ एक करोड़ की सहायता राशि प्रदान की जाए। अपनी मांग को लेकर शिक्षा मित्रों ने ट्विटर पर अभियान भी चला रखा, ये चीज़ आपने देखा होगा। उसके बाद एक अगला जो न्यूज़ है सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि जो उनहत्तर हज़ार जो शिक्षक भर्ती है वो जितने भी अभ्यर्थी, जैसे कि हम बात करें यहाँ पर लिखा है कि प्रदेश के उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती में आरक्षण की गड़बड़ी का आरोप लगाते हुए पिछड़े वर्ग के अभ्यर्थियों ने विरोध शुरू कर दिया है। अभ्यर्थियों ने ऑनलाइन मीटिंग करके आरक्षण की गड़बड़ी के बारे में चर्चा की। अभ्यर्थियों का कहना है कि यदि प्रदेश सरकार ने जल्द जांच करवाकर चयन से बाहर हो गए पिछड़े वर्ग के अभ्यर्थियों को नियुक्ति नहीं दी गई तो अभ्यर्थी पीपीई किट पहनकर शिक्षा मंत्री आवास एससीईआरटी पर धरना प्रदर्शन करेंगे। पिछड़े वर्ग के अभ्यर्थियों ने ट्विटर सहित सभी ऑनलाइन माध्यमों में आवाज उठाएंगे। अभ्यर्थियों का आरोप है कि उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती में पिछड़े अभ्यर्थियों के लगभग छह हजार पदों पर घोटाला हुआ है। 2019 में आयोजित इस भर्ती प्रक्रिया में कई लाख अभ्यर्थी शामिल हुए थे। तो ये तो हो गई शिक्षा मित्र और उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती की न्यूज। अब बढ़ते हैं अगली न्यूज की तरफ। ये अगली न्यूज है हमारी deled 2019 थर्ड सेमेस्टर के प्रमोट करने की मांग। ये भी आज के ही न्यूज़पेपर में आई है। लिखा है deled 2019 थर्ड सेमेस्टर के प्रशिक्षुओं ने प्रोन्नत करने की मांग की है। 30 मई को आईजीआरएस पर पूरे प्रदेश से 5000 से अधिक शिकायत दर्ज कराई गई हैं। डेलेट संयुक्त प्रशिक्षु मोर्चा के प्रदेश अध्यक्ष रविकांत द्विवेदी, प्रदेश महामंत्री चिरंजीव त्रिपाठी व महासचिव शिवांग पांडे ने 28 मई को सभी प्रशिक्षुओं से द्वितीय सेमेस्टर स्क्रूटनी रिजल्ट व तृतीय सेमेस्टर प्रमोट के संबंध में आईजीआरएस पर शिकायत दर्ज करवाने की अपील की है। यानी कि तीसरे सेमेस्टर को प्रमोट होने के लिए इन बच्चों ने आईजीआरएस पर जो है पाँच हज़ार से ज़्यादा जो है कंप्लेन या शिकायत कर चुके हैं ये बच्चे। तो ये लोग तो रुकने वाले हैं नहीं, क्योंकि ये लोग लगातार ट्विटर पर भी कंपेन कर रहे हैं डीएलएड वाले बच्चे, और भी जहाँ जहाँ हो सकता है ये लोग जाकर अपनी अपनी बात को रख रहे हैं और इनको प्रमोट करना भी चाहिए, क्योंकि इन लोगों का वाकई में सेशन जो है काफ़ी लेट हो चुका है। लगभग अभी दो सेमेस्टर की केवल परीक्षाएं हुई हैं और लगभग दो साल का समय लग चुका है, तो ऐसे में तो बहुत देर हो जाएगी। उसके बाद जो अगली न्यूज है वो है जुलाई के बाद बढ़ेंगी भर्तियों की रफ्तार। ये आज के दैनिक जागरण में पेपर लिखा है कि प्रदेश के लाखों प्रतियोगियों को यह खबर राहत देने वाली है। हालांकि मैं इसको अलग तरीके से दिखाता हूँ, ये है वही न्यूज, ये भी है, मैंने इसको कट कर लिया ताकि आप सही देख सको। लिखा है प्रदेश के लाखों प्रतियोगियों को यह खबर राहत देने वाली है। पंचायत चुनाव और कोरोना संक्रमण की दूसरी लहर की वजह से जिन भर्तियों को टाला गया था उनकी तारीखें जल्द घोषित होने की उम्मीद है। वहीं प्राथमिक शिक्षकों व अन्य नई भर्ती का ऐलान भी हो सकता है। याद रखिए यहाँ पर न्यू प्राइमरी टीचर वैकेंसी की भी बात की जा रही है और अन्य नई भर्तियों का ऐलान भी हो सकता है, क्योंकि यूपी टीटी कराने पर मुहर लग चुकी है। एडेड माध्यमिक कॉलेजों की tgt pgt भर्ती 2021 की लिखित परीक्षा तारीखों का निर्धारण होगा। परीक्षा संस्थानों का दावा है कि वो इस ओर वो मंथन कर रही हैं। याद रखें tgt pgt की परीक्षाओं पर भी बात हो रहा है, अभी मैं आगे बताऊंगा किस डेट की बात हो रही है। पहले पंचायत चुनाव और फिर कोरोना संक्रमण की दूसरी लहर ने भर्ती प्रक्रिया को काफी पीछे धकेल दिया है। अप्रैल से जून तक की करीब एक दर्जन से अधिक भर्तियां एक एक करके स्थगित की जा चुकी हैं। इधर संक्रमण ढलान की ओर है, यही क्रम जारी रहा तो जुलाई के बाद भर्तियों की रफ्तार तेज होगी। लिखा है कि वजह बनना, एक सेकेंड और देख लेता हूँ। हाँ, अब मेन चीज़ जो यहाँ पर देखने को मिल रही है वहाँ पर एडेड जूनियर भर्ती के बारे में देखने को मिल रही है कि एडेड जूनियर हाई स्कूल में प्रधानाध्यापक व सहायक भर्ती की लिखित परीक्षा 18 अप्रैल को होनी थी, लेकिन पंचायत चुनाव की वजह से ये भी स्थगित हो गई। यूपीटीटी का विज्ञापन 11 मई को आना था। परीक्षा नियामक प्राधिकारी सचिव अनिल भूषण चतुर्वेदी ने बताया कि जून में ही डीएलएड में प्रवेश सहित अन्य प्रस्ताव शासन को भेजे जाएंगे, यानी कि यूपीटीटी को भी भेजा जाएगा और deled 2021 की प्रवेश की जो प्रक्रिया उसके लिए भी शासन को जून में ही भेजा जाएगा। तो ये दो चीज़ें जो हैं आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो चुकी हैं। और अगर मैं बात करूं यहाँ पर, चलिए और मैं देख लेता हूँ कुछ इंपॉर्टेंट अगर है तो आपको मैं बता देता हूँ। चलिए चलिए एक न्यूज़ और इम्पोर्टेंट बच रही है शायद। हाँ ये देखिए लिखा है जहां इंटर की परीक्षाएं अगस्त सितंबर और अक्टूबर में लिखित परीक्षाएं कराकर घोषित किए जाएंगे। यानी कि यहां पर बात हो रही है tgt pgt exam date के बारे में, ये लिखा गया है। आप यहां पर अगर देखो ध्यान से तो यहां पर लिखा आपको मिल जाएगा, लेकिन यहां पर अगर हम बात करें तो इसमें क्लियर नहीं दिख रहा है और इसमें क्लियर दिख रहा है। इसमें ये लिखा रहा है कि अगस्त सितंबर व अक्टूबर में जो है परीक्षाएं करा दी जाएंगी और जो भी होगा उस आधार पर tgt pgt के अभ्यर्थियों का चयन करा लिया जाएगा। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट न्यूज़ थी आप सभी लोगों के लिए। और आज जो है एक जून है, विश्व दुग्ध दिवस है, सभी को उसकी बधाई। और याद रखना एक क्वेश्चन यहाँ से कई बार आपके यूपी टेट और सुपर टेट में आ भी चुका है कि ये विश्व दुग्ध दिवस कब मनाया जाता है, तो आपके लिए थोड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं ये। तो अगर बात करूँ tgt pgt के बारे में तो अगस्त और सितंबर में इसका पेपर जो है कराए जाने का दावा किया जा रहा है। ठीक है, आप यहाँ पर देख सकते हो कि माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड tgt pgt 2021 का आवेदन 20 मई तक लिया है। पंद्रह पदों व लिखित परीक्षा अगस्त व सितंबर में कराए जाने की उम्मीद है। चयन बोर्ड की बैठक में तारीखों पर मुहर लगेगी। तो इतनी जो है न्यूज़ जो है आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट है। उम्मीद करता हूँ आपको इस सेशन बहुत ज़्यादा पसंद आया होगा। बाकी अभी थोड़ी देर बाद बीएड और डीएलएड के छात्रों के लिए एक वीडियो आएगी जिस पर हम लोग बात करेंगे, चर्चाएं करेंगे। तो आप लोग चैनल पर अगर नए हो तो तुरंत SCRIBE कर लीजिए ताकि आपको सही अपडेट मिले। ऐसा नहीं कि हाँ आपको हर आधे घंटे पर कोई अजीब अजीब सी बातें यहाँ बताई जा रही हैं, ऐसा कुछ नहीं है। जो न्यूज़ आती है हम लोग फैक्ट टू फैक्ट बात करते हैं, यहाँ पर उस न्यूज़ का एनालिसिस करते हैं और उस न्यूज़ को हम लोग समझते हैं। तो अगर सेशन अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक करिए और अपने कॉलेज के हर एक ग्रुप में इसको शेयर करिए। ये आप लोग मुझसे वादा करिए कि आज आप शेयर करोगे अपने कॉलेज के हर एक ग्रुप में, तो जल्दी शेयर करिए। मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।